सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं IIM Indore के IPM के बारे में एंड IIM Rohtak के IPM के बारे में। दोनों की eligibility क्या है एंड दोनों की डेट्स क्या है, यानी कि कब से उनके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुए थे, कब उनके रजिस्ट्रेशन एंड होंगे एंड इसके साथ साथ कब उनके Entrance टेस्ट की डेट है। तो सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे मेन है eligibility. बहुत बार क्या होता है कि आप लोग अप्लाई कर देते हो, आपका फाइनल एडमिशन आने वाला होता है, उस मोमेंट पर आपको पता चलता है आप एलिजिबल ही नहीं हो, आपका एडमिशन नहीं होता है। तो eligibility आपको दोनों के बारे में पता होनी चाहिए और बहुत ही माइन्यूट डिफरेंसेस है eligibility के अंदर, तो इसको आप ध्यान से सुनना और ध्यान से इस वीडियो को देखना। वीडियो शुरू होने से पहले छोटी जानकारी सुन लीजिए कि अगर आप अपनी preparation करना चाहते हैं भाई IPMAT Indore के लिए, IPMAT Rohtak के लिए, या फिर बाकी BBA BMS के लिए, Christ है, Symbiosis है, नरसी मोनजी है, Xavier's से BMS करना है, या दिल्ली यूनिवर्सिटी से आपको कोई भी कोर्स करना है, BA, BSc, BCom, BBA, जो भी आपको DU से करना हो, हम कंप्लीट preparation आपकी करवाते हैं। आपको WhatsApp पर सिर्फ एक हेलो सेंड करना है, हम लोग आपको कोर्स की details and demo lecture send कर देंगे। एंड अगर आपको डेमो सही लगता है तो आप भी अपनी तैयारी आज से ही शुरू कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक की कि क्या दोनों के अंदर eligibility में डिफरेंस है एंड क्या दोनों की डेट्स हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं eligibility ऑफ IIM Indore. अगर आप IIM Indore से IPM करना चाहते हो तो उसकी जो eligibility होने वाली है आपकी, उसके अंदर बेसिकली आपका जो बर्थ है वो फर्स्ट अगस्त 2003 या फिर उसके बाद का ही होना चाहिए, यानी कि 20 ईयर्स की आपकी जो एज लिमिट है वही आपकी होनी चाहिए। और इसके साथ साथ मान लीजिए अगर आप एसटी या फिर एससी हैं तो यहाँ पर आपको 5 साल की रिलैक्सेशन मिल जाती है। अगर आप 25 साल के भी हैं तब भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बहुत बार स्टूडेंट ये सोचते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि भाई 20 साल से बड़े होने चाहिए, ऐसा नहीं इसका मतलब, ठीक है। काफ़ी सारे स्टूडेंट टेक्स्ट करते हैं, इसका मतलब है कि भाई 20 से आप कम होने चाहिए, 1 अगस्त 2003 में आपका बर्थ होना चाहिए, फिर उसके बाद का होना चाहिए, उससे पहले आपका नहीं होना चाहिए। बट हाँ, अगर आप एस टी एस सी हैं तो 1998 तक का आपका हो सकता है, 5 साल की रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके अलावा देखिए आपने टेंथ क्लास पास की होनी चाहिए। इसके अलावा ट्वेल्थ क्लास आपने 2021, 2 या फिर 3, यानी कि 2021, 22 या फिर 23 के अंदर आपकी ट्वेल्थ क्लास पास होनी चाहिए, इनमें से कोई भी एक ईयर होना चाहिए। उसके अलावा अगर आपकी पासिंग ईयर है तो फिर आपका एडमिशन नहीं होगा। तो ये आपकी eligibility है बेसिकली IIM Indore की। यहाँ पर कोई भी परसेंटेज नहीं है कि 60% चाहिए, 70% चाहिए, कोई भी परसेंटेज नहीं है, बस पास होना चाहिए टेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के अंदर, राइट। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसी के अंदर कंफ्यूज होते हैं कि कोई 60% की eligibility IIM Indore के अंदर तो नहीं है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, रोहतक के अंदर आपको देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ देखिए यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन डेट है आपकी, वो बेसिकली आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो स्टार्ट हुए थे आपके एट्थ मार्च से, एंड आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो एंड हो जाएंगे आपके सेवनटीन्थ अप्रैल को, यानी कि आज से लगभग लगभग 11 दिन के बाद आपके फॉर्म्स क्लोज हो जाएंगे। और इसके अंदर आपको जो टेस्ट आपको जो देने को मिलने वाला है IPMAT Indore का, वो होगा आपका सिक्सटीन्थ जून को, राइट। इसके अलावा जो टेस्ट सिटीज़ हैं वो 34 आपको अलॉट की जाएंगी, जिसमें से कोई भी आपको मिल सकती है, उसके अंदर आपको टेस्ट देने जाना होगा, एडमिट कार्ड पर आपका लिखा होगा। इसके बाद हम लोग बात करते हैं eligibility ऑफ रोहतक। रोहतक की eligibility क्या है IIM Rohtak की IPMAT के लिए। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है 60% आपके टेंथ क्लास के अंदर एंड 60% आपके ट्वेल्थ क्लास के अंदर मार्क्स होने चाहिए। इसके साथ साथ एज लिमिट आपकी 20 यहाँ पर होनी चाहिए। बट अगर आप एस टी एस सी हैं तो 55% मार्क्स आपको चाहिए होंगे, बट एज लिमिट यहाँ पर 20 ही है, चाहे आप एस टी एस सी हैं चाहे आप जनरल हैं।
तो ये आपकी eligibility है बेसिक। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन जो है बेसिकली वो आपकी रजिस्ट्रेशन डेट सिक्स फरवरी से स्टार्ट हुए थे एंड टेंथ अप्रैल को आपको एंड हो जाएंगे, यानी कि आज से चार पाँच चार दिन के अंदर अंदर ही आपके फॉर्म्स क्लोज हो जाएंगे। एंड जो टेस्ट है आपका वो ट्वेंटी मई को होने वाला है सुबह नौ बजे। तो ये थी सारी सारी eligibility and eligibilities IIM Indore के लिए, IIM Rohtak के लिए और test dates, right. So I guess आपके लिए वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आप अपनी preparation करना चाहते हो, आप आज से अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं हमारे साथ। WhatsApp पर आपको सिर्फ एक हेलो सेंड करना है। हम लोग आपको सेपरेट मॉक टेस्ट भी देंगे, IIM Indore के अलग होंगे, IIM Rohtak के अलग होंगे और पूरी आपकी preparation होगी। सो WhatsApp पर सिर्फ एक हेलो सेंड कर दीजिए और तैयारी अपनी आज से ही शुरू कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।